Hi everyone, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है एक नए वीडियो में। तो दोस्तों, अभी तक हम online Aadhaar card, PAN card, voter card download कर सकते थे, लेकिन दोस्तों अभी ration card ऑनलाइन download की सुविधा भी अभी अवेलेबल हो चुका है। तो दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि e ration card download कैसे कर सकते हैं हम, साथ ही इसके क्या क्या बेनिफिट्स है यानी फ़ायदे हैं। तो वीडियो को एंड तक देखिए और चैनल पर नए हो तो इसको ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो दोस्तों सबसे पहले हमें किसी भी इंटरनेट ब्राउज़र पे जाना है और यहाँ पे आपको NFSA ये लिख के आपको सर्च करना है। तो सबसे पहले जो रिजल्ट आता है nfsa.gov.in, यहाँ पे क्लिक करना है। अभी देखिए हर एक स्टेट का ration card का वेबसाइट अलग अलग है, तो सारे स्टेट का वेबसाइट देखने के लिए यहाँ पे देखिए ration card ऑप्शन है। यहाँ पे जो सेकंड ऑप्शन है ration card details on state portal, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। इस पे क्लिक करते ही आप देख सकते हैं कि सारे स्टेट का वेबसाइट यहाँ पे शो होगा। यहाँ से आप अपने स्टेट पे क्लिक कीजिए। तो मेरा स्टेट है वेस्ट बंगाल, अगर आपका भी वेस्ट बंगाल है तो यहाँ से क्लिक कर सकते हैं या फिर आप डायरेक्ट वेबसाइट पे जाके सर्च कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको लिखना है food.wb.gov.in, ये लिख के सर्च करना है। ये वेस्ट बंगाल का ration card का साइट है। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले लेफ्ट साइड पे देखिए ration card ऑप्शन है, उसके बाद e ration card ऑप्शन है। तो यहाँ पे e ration card ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद नीचे की तरफ आना है, यहाँ पे देखिए click to download e ration card, ये ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। इस पे क्लिक करते एक नया पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे सिंपली आपको सबसे पहले यहाँ पे आपको ration card नंबर लिखना है। यहाँ पे एक चीज़ को ध्यान दीजिए, सिर्फ नंबर लिखना है, जो संख्या है ration card का वो लिखना है। संख्या से पहले जो AAY या फिर SPHH लिखा होता है वो आपको नहीं लिखना है। सिंपली आपको नंबर जो है वो लिखना है और उसके बाद ये कैटेगरी पे आपको SPHH या फिर AAYY जो भी आपका कार्ड कैटेगरी है वो आपको लिखना है। उसके बाद डाउनलोड ऑप्शन पे क्लिक करना है। डाउनलोड पे क्लिक करते ही देखिए यहाँ पे आपका ration card download स्टार्ट हो चुका है। और डाउनलोड हो जाने के बाद यहाँ पे आपको डाउनलोडेड फाइल पे क्लिक करके आप अपना ration card देख सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे डाउनलोडेड फाइल पे मैंने क्लिक किया और अभी देखिए आपका ration card आपके सामने आ जाएगा।
यहाँ पे आपको थोड़ा वेट करना होगा, ये PDF format में डाउनलोड होगा। तो इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि कैसे आप ration card PDF में डाउनलोड कर सकते हैं। और यहाँ पे देखिए काफ़ी इंस्ट्रक्शन भी लिखा हुआ है। यहाँ पे लिखा हुआ है कि ये ओरिजिनल ration card मतलब हार्ड कॉपी ration card के समान तुल्य है और अगर आप इसको मोबाइल में भी दिखाएं अपने राशन की दुकान में तो वो आपको राशन देने के लिए मजबूर होंगे। मतलब कि ये एकदम ओरिजिनल ration card जैसा ही वैल्यू है इसका, तो ये आप कहीं पर भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको ration card डिटेल्स में आपका नाम, father's name, head of family name, ये सब आपको मिल जाता है। FPS licence dealer मतलब डीलर का नाम, मतलब राशन डीलर का नाम, एड्रेस, FPS code, ये सब आपको यहाँ पे मिल जाता है। साथ ही एक यूनिक QR code भी यहाँ पे दिखाई देता है आपको। तो दोस्तों इस वीडियो की मदद से जैसा कि आपने देखा है कि कैसे ऑनलाइन e ration card आप डाउनलोड कर सकते हैं, साथ ही इस ration card का क्या क्या फ़ायदे हैं ये भी मैंने आपको बताया। तो वीडियो को अगर अच्छा लगा है तो एक लाइक कीजिए और शेयर ज़रूर कीजिए। चलिए मिलते हैं मेरे अगले वीडियो में।